अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. Vlog start हो रहा है पराठे से। मैंने आज जो है ना सोचा कि मैं अपने लिए पराठा बनाती हूँ। काफ़ी दिन हो गए थे मैंने बनाया नहीं था और इतना भी इग्नोर करना अपने आप को अच्छा नहीं होता, तो मैंने कहा चलें आप कुछ हेल्दी सा अच्छा सा नाश्ता कर लेती हूँ। तो मैंने एक बड़े से कप में अपने लिए चाय बनाई और जो है अपने लिए पराठा भी पकाया और दही और सालन के साथ मैंने अपना जो है नाश्ता किया। ये नाश्ता भी है प्लस जो मेरा लंच और डिनर तीनों ही हो जाएगा, क्योंकि मैं जो है यहाँ पे कर रही थी तकरीबन एक बजे। असल में सुबह का जो मेरा नाश्ता होता है वो मैंने आज से सोचा है कि मैं सुबह उठ के जो है ना कुछ हेल्दी ड्रिंक ड्रिंक वगैरह बना के पी लिया करूँगी, जैसे कोई कहवा हो गया या फिर कोई मिल्क शेक। तो अब मौसम चेंज हो गया है तो मेरा आज दिल था कि मैं मिल्क शेक पी लूँ। तो सुबह जो है ना मैंने मिल्क शेक पी लिया था, जैसे कि आठ साढ़े आठ बजे बजे तक बेटी चली जाती है, उसके बाद ज़ैन को नाश्ता कराती हूँ और उसके बाद नौ बजे मैंने जो है ना मिल्क शेक पिया था। उसके बाद मैंने कुछ भी नहीं खाया। और पता नहीं क्यों मेरे एकदम से जो है मेरे फेस के ऊपर ना छाइयाँ वगैरह डार्क होती जा रही हैं। मुझे पहले हुई थी लेकिन जो है ना कम हो गई थी बाद में, तो अभी फिर से दोबारा हो रही हैं। तो मैंने सोचा कि इससे पहले ये ज़्यादा हो जाए तो मैं जो है ना कर लेती हूँ कुछ अपना डाइट प्लान थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ। जैसे सुबह उठते के साथ ही हम लोग चाय पीते हैं, नाश्ता करते हैं, तो वो एकदम से मैदा आपका जो है ना वो गरम गरम पूरी बॉडी होती है। तो मैंने कहा कि थोड़ा सा ठंडा पानी या तो पी लिया करूँगी या फिर जो है कोई लस्सी वगैरह या इस तरह का कोई हेल्दी चीज़ जैसे मिल्क शेक हो गया, तो ये खा लेने से जो है ना आपकी मैदा एकदम से जो है ना गर्म नहीं होता। आप आहिस्ता आहिस्ता आप जो है ना खाना स्टार्ट करते हो तो फिर वो मैदा ठंडी चीज़ें खाने से आपका ठीक होता है और उसी से ये सारी प्रॉब्लम जो है ना छाइयाँ और स्किन वगैरह ठीक हो जाती हैं।
तो यहाँ पे जो है मैं दही डाल चुकी हूँ और उसके बाद जो है मैं पराठा भी रेडी हो चुका है, मैं आराम से बैठ के खा लूँगी। यहाँ पे जो टाइम था दिन का, तो क्योंकि फिर ज़ैन दिन के टाइम या तो फीडर पीता है या फिर फ्रूट खाता है, तो उसको मैंने फ्रूट दिया, सब मेरे पास बैठ के वो फ्रूट खा रहा होगा और साथ में टीवी देखेंगे। तो उसके बाद चली जाऊँगा मैं बेटी को स्कूल से लेने के लिए। दिन के टाइम फीडर ज़ैन को मैं इसलिए भी देती हूँ क्योंकि फिर फीडर पी के वो सो जाता है और फिर मैं आराम से अपने सारे काम कर लेती हूँ। और जब मनीज़ा स्कूल से आ जाती है तकरीबन चार बजे तक, फिर हम जो है तीनों बैठ के रोटी खा लेते हैं।
अच्छा जी, यहाँ पे पराठा मेरा बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। अच्छा, शादी से पहले ना मुझे सिर्फ रोटी पकानी आती थी, बाकी सारी चीज़ें मैंने यूट्यूब से सीखी हैं और यूट्यूब के ऊपर सर्च कर करके हांडियाँ, कुकिंग, जो भी चीज़ें मुझे पकानी होती थी वो मुझे सर्च करनी पड़ती थी और मैं सीखती थी फिर पकाती थी। शादी से पहले सिर्फ मुझे रोटी पकानी आती थी और मुझे लगता था कि मुझसे अच्छी रोटी कोई पका ही नहीं सकता, लेकिन ये कह सकते हैं एक तरह से मेरा ही ख्याल था क्योंकि अपनी तारीफ़ खुद ही करना बनता तो नहीं है ना। मज़ा तब होता है जब आपकी तारीफ़ कोई दूसरा करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मेरी रोटी जो है मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है, तो सो इसका मतलब मेरी रोटी बहुत अच्छी है। <laughs> और एक दफ़ा मेरी वीडियो के नीचे किसी ने कमेंट भी किया था कि आपकी रोटी बहुत अच्छी है, सो इसका मतलब है कि सच में बहुत अच्छी है। तो
यहाँ पे खाना वगैरह खा लेने के बाद जो है आ, मैं आ गई थी रूम में। रूम में काफ़ी ज़्यादा समेटे हुए थे, सॉरी बिखरे हुए थे टॉयज़, उनको समेटना था और बिन भी खाली नहीं किया था, उसको भी खाली करना था। यहाँ पे ट्राउज़र मैंने डिफरेंट कलर का इसलिए पहना हुआ है क्योंकि मैं ज़ैन के साथ प्ले कर रही थी और प्ले करते टाइम मुझे नीचे कारपेट पर बैठना पड़ता है और जो है ना कारपेट के जितनी भी डस्ट वगैरह होती है वो कपड़ों के साथ चिपक जाती है। वैसे तो मैं क्लीनिंग करती हूँ, मशीन मार देती हूँ कारपेट के ऊपर, लेकिन फिर भी जो है ना मुझे शक सा रहता ही है। तो मैं कहती हूँ डार्क कलर के ऊपर निशान पड़ जाएंगे या बुर वगैरह आ जाएंगे, तो इससे बेहतर है कि मैं जो है ना चेंज करके तो इसके साथ बैठूँ। फिर बाद में प्ले करने के बाद सारे टॉय समेट दिए थे और उसके बाद जब मुझे कपड़े भी प्रेस करने थे तो इसके लिए भी मुझे नीचे ही बैठना था। तो मैंने कहा आप कपड़े प्रेस करने के बाद एक दफ़ा इसको चेंज करूँगी।
आ, कपड़े जो होते हैं वो मैं हफ्ते में एक ही बार करती हूँ, जब हस्बैंड के बेटी को और अपने इकट्ठे हो जाते हैं, एक से दो जोड़े या तीन जोड़े इस तरह, तो मैं फिर प्रेस कर लेती हूँ क्योंकि नीचे बैठना पड़ता है और नीचे बैठना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो मैं नीचे बैठ के करती हूँ, तो इस वजह से मैं कोशिश करती हूँ कि फिर एक दफ़ा करूँ। यहाँ पर दो जोड़े मेरे थे, एक हस्बैंड की जीन्स थी और उनकी शर्ट थी एक, और बेटी का एक जोड़ा था। बेटी मेरी माशाल्लाह से पाँच साल की है और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह उसको ना पाकिस्तानी कपड़े बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उसको जब भी मैं कोई पाकिस्तानी फ़्रॉक यहाँ से लेके दूँ या फिर पाकिस्तान से मेरी अम्मी वगैरह से भेजती हूँ उसके लिए, तो बहुत ज़्यादा खुश होती है। उसको पाकिस्तानी कपड़े बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो मैंने फिर आज जो है ना उसके लिए एक रेड कलर का फ़्रॉक प्रेस करके रखा है, जब वो स्कूल से आएगी तो फिर मैं उसको दूँगी तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगी। बेटियों के अंदर ये आदत डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यूके के अंदर रह के, क्योंकि यहाँ पे जो ना छोटी बच्चियाँ होती हैं, अगर आप उनको शुरू से ही पैंट शर्ट पे जीन्स पे चढ़ा देंगे तो वो बड़े होकर भी वही पहनेंगी। तो मैं थोड़ा सा कोशिश करती हूँ कि ख़ुद भी पाकिस्तानी कपड़े अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहनती हूँ तो अपने बच्ची को भी वही चीज़ दिलाऊँ, वो पहने तो उसको खुश होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कभी कहने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। वो स्कूल से आती है और सीधा उठा के तो अलमारी से निकालती है अपने लिए कोई अच्छा सा फ़्रॉक। सारे फ़्रॉक उसके इस्त्री हुए पड़े होते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी से उठा के पहनती है। तो मैं इस चीज़ पर उसको डांटती वगैरह भी नहीं हूँ, मैं कहती हूँ चलिए ठीक है, अगर वो अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तानी कपड़े पहन रही है तो ये तो बहुत अच्छी बात है। क्योंकि देसी माहौल अपना जो देसी कल्चर है वो आपने खुद ही देना है, घर के अंदर ही रह के देना है। अगर आप खुद देसी कल्चर को अपनाएंगे, घर में अपनी ज़ुबान में बात करेंगे बच्चों के साथ, तो वो भी अपनी ज़ुबान में ही बात करेंगे। क्योंकि इंग्लिश कल्चर तो उन्होंने ऑलरेडी सीख ही लेना है, वो अगर आप ना भी सिखाएँ तो भी सीख लेना है इन्होंने। तो अपनी कोशिश करें कि अपने बच्चियों को, अपने घर बार को, अपने माहौल को इस तरह बनाएं कि बच्चे आपके अपने कल्चर को भी पहचानें, याद रखें, उनको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि क्या हम कर।
क्योंकि मुझे बहुत सारी लेडीज़ देखती हैं जिनकी तरह जिनके छोटे बच्चे हैं मेरे बच्चों की तरह, तो मैं ये बताती इसलिए बताती हूँ ताकि वो भी इससे कुछ ना कुछ सीख सकें। क्योंकि माशाअल्लाह लोग टाइम निकाल के देखते हैं तो उनको क्यों ना कोई अच्छी सी बातें बताती बता दी जाएँ। डेली रूटीन के अलावा भी वो ऐसी बातें जो कि किसी सुनने वाले को कोई ना कोई छोटा सा बड़ा कोई भी किसी किस्म का कोई फ़ायदा हो तो ये एक सदका जारिया भी हो सकता है।
तो यहाँ पर मेरे कपड़े प्रेस हो गए थे, इनको बस हैंगर पे लटकाना है और अलमारी में रख देना है। और बेटी भी स्कूल से आ गई थी तो वो भी थकी हुई थी, उसने थोड़ा सा रेस्ट करना है, फ़ोन वगैरह देखना है, क्योंकि अभी जो है मैं भी रूम में थी इसलिए कपड़े चेंज नहीं कर रही थी।
तो अभी मैं जाऊंगी नीचे, खाना रेडी करूंगी इसके लिए, और तब तक जो है ये कपड़े वगैरह पहन के तो आ जाएगी। और यहाँ पे जब मैंने उसको बताया कि मैंने तुम्हारे लिए रेड वाला फ़्रॉक प्रेस किया है, और क्योंकि ये इसका फेवरेट है, मेरी अम्मी ने पाकिस्तान से भेजा था तो ये इसका फेवरेट है, इसने एक ही बार पहना था। तो उसके बाद जो है मैंने इसको वॉश करके अगेन इसको दिया है, तो ये बहुत ज़्यादा खुश हुई है, इसको ये बहुत अच्छा लगता है। और पाकिस्तान के फ़्रॉक्स आपको पता ही है बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, मज़े के होते हैं, कलर्स भी इनके, और कपड़े जो है ना चुभते नहीं हैं। तो मेरी बेटी को इसलिए भी यहाँ के पाकिस्तान के फ़्रॉक्स इसलिए भी अच्छे लगते हैं क्योंकि वहाँ के फ़्रॉक्स ना सॉफ्ट मटेरियल होता है, बहुत ज़्यादा कॉटन का होता है, तो उसको कॉटन के कपड़े बहुत अच्छे लगते हैं माशाल्लाह से। तो यहाँ पे ये खुश होकर मुझे लाड कर रही थी कि मामा आपका थैंक यू, आपने मेरे लिए ये वाले कपड़े प्रेस किए हैं। तो इसको देखने के बाद फिर ज़ैन भी आ गया था मेरी गोद में, उसको भी ज़ाहिर है फिर लाड करना था मेरे साथ, सारा दिन वो करता ही रहता है दोनों माशाल्लाह से, लेकिन फिर भी जो है ना एक दूसरे को देखते हैं तो फिर सारे दोनों चिपक जाते हैं साथ माशाल्लाह से। तो जनाब यही था मेरा आज का व्लॉग। आई होप कि आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा अपनी बहन को। इंशाल्लाह मैं मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में, अभी के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।